अगर आपका गेट का पेपर बिगड़ गया है, तो हमारे पास क्या-क्या ओप्शन मुझूद है? चलो आज हम इसको डिसकस करते हैं. सबसे पहले तो मैं जील के स्टुटेंट्स को बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहूंगा, जिनोंने जील के material को, जील की test series को, जील के course को फॉलो किया, और गेट का paper लगबग वैसा ही आया है, लगबग question वहीं की वहीं, वहीं चीज पूछी गई है. मैं आपको एक वीडियो भी देने वाला हूँ, आगे चलके एक वीडियो भी आने वाला है, जिसमें हम लोग बताएंगे की, कैसे जील का material और gate का paper एक synchronization को follow किया है, हम लोग gate की preparation के लिए नया session, चवदा तारिक से चालू कर रहे हैं, online और offline दोनों more में, और हाँ, third year में जो लोग हैं अभी, उन लोगों को तो अपनी gate की preparation चालू रखना ही है, paper के सा भी गया हो, हमको आगे अपनी preparation को आगे continue करना है, चलो हम आगे बात करते हैं कि क्या-क्या option हमारे पास gate के बाद मुझूद हैं, तो सबसे पहला option जो हमारे पास है, त्रिपल आईटी हैदराबाद, त्रिपल आईटी हैदराबाद की image जो पिछले सालों में इतनी ग्रोव हुई है कि कहीं किसी आईटी को भी इससे compare कर सकते हैं, कई बार तो ऐसा भी हुआ है कि ट्रिपल आईटी हैदराबाद चूस किया है, लोगों ने आईटी रूल की, आईटी गोहार्टी या इन इस्ट्रिटूट्स की जगड़ ट्रिपल आईटी हैदराबाद को चूस किया है, कोडिंग का बहुत अच्छा माहो ले वहाँ पर, if you want to be coder, तो किसी भी आईटी को भी छोड़ सकते हैं, आप अगर एक अच्छे hard coder आप बनना चाहते हैं, तूसरा option है अपन Bits Pilani की बात करें, Bits Pilani बहुत अच्छा इंस्ट्रिट है, तीनों campus की बात करें, तीनों campus के लिए जो है, placements जो है, वो same common होते हैं, common placement होते हैं, Bits Pilani की हो, Goa की हो, या अपन हैदराबाद की बात करें, तीनों जगर placement, लगबग IIT जैसे या IIT से कही बार अच्छे भी placements आपको वहाँ पर मिले हैं, तो yes, one can go further, Bits Pilani, देगे मैं अभी उन options की बात कर रहा हूं, पहला मैंने ट्रिपल आइटी हधराबाद बोला, ट्रिपल आइटी हधराबाद तो उन लोगों को चूज करना च चाहिए क्योंकि Bits Pilani, ट्रिपल आइटी बैंगलोर दोनों को comparison लोग चूज कर सकते हैं Bits Pilani और ट्रिपल आइटी बैंगलोर में, तो Bits अपने पास दो चौइस होगी, इसलिए Bits Pilani के मैं फॉर्म बनने के लिए, एक्जाम देने के लिए आपको बोलूँगा, Bits Pilani में ड यहां के सारे बच्चे जो हैं, वो मशीन लर्निंग और इस तरह के profile में जाते हैं, जिन लोगों का मैस एक passion है, उन लोगों को जरूर ISI Kolkata का एक्जाम देना चाहिए, और सबसे बड़ी बात ISI Kolkata की फीज बिलकुल भी नहीं है, लगबग फ्री, लगबग भी नहीं, फ् prepare yourself for life, एक rigorous आपको कर्योकलम IIIT Delhi आपको गवाइट करता है, बहुत hard working students IIIT Delhi में जाते हैं, वहां पर बहुत ज़्यादा मैनत कर रही जाती है, तो आप इसके लिए तयार रहे गए, अगर आप इसके लिए तयार है, और मैं कहता हूँ कि अगर जिन लोगों को IITs नहीं मिल रह अगला आता है CMI, चन्ही mathematical institute, बिल्कुल अच्छा institute है, यहां के placement भी IIT को compare कर सकते हैं, तो इन पांच institute को अगर किसी का gate का examination अच्छा नहीं गया है, या आपन बोलें कि 1000 से 1500 के बीच की rank अगर आ रही है, वागी 3-4 नीचे के लिए बोल रहा हूँ में, तो अगर आपकी rank य बिगड़ा है, या आप, आपकी rank उतनी अच्छी नहीं आ रही है, तो अगर और इन institute की date, या form बने की date कब आ रही है, तो आप हमारे social media channels को follow करें, वहाँ पर आपको सारी detail आपको मिल जाएगी, टिपल आईटी हैदराबाद के बारे में, मैं एक और वीडियो रिलीज करने वाला हूँ, अभी 2-3 दिन में आपको वीडियो आपके पास में होगा, जिसमें हम आपको पूरा बताएंगे कि, क्या-क्या चीजे पढ़ना है, किस तरह का paper आता है, और किस तरह की screening वहाँ पर होती है, इंटर्यू में लग क्या चीजें पूछी जाती है, पूरा एक डिसकॉशन हम रिपल आईटी हदराबाद के paper के बारे में, उसके guideline पूरा हम आपको बताने जा रहे हैं, ये पांच institute तो अपने gate का अगर paper बिगड़ा है, वो तो ठीक है, लेकिन आप अगर ये चाह उसका जो, जो written होता है, वो बिलकुल एक in line with the gate format, जो gate में पूछा जाता है, वही की वही, इनके paper में पूछा जाता है, so continue your gate preparation, आप अगर इन जगह पर जाना चाहते हैं, धर कשना आञे हैं, ठैकाई कंटते हैं, झाक कर सकार भी है त्याग behavior, जिस क्ड़िसे नपनेश, मुझञ़ दो, स्कारवन जाता हैी प्रस्स, और दियूपक्पर धार, कर सबस्राब कर केसिं अंसे हैं, येख्डि क्च जाल पूर क्या। वीचेब काX Pra'm 달 है तक प।क्षिन